MOVIE की शुरुआत में बीच के किनारे एक बच्चे को अकेला बैठे हुए दिखाया जाता है, जहां कुछ बच्चे एक कुत्ते को सता रहे होते हैं। तभी वो आता है और उन्हें कहता है उस कुत्ते को छोड़ने के लिए, पर वो बच्चे उसे मारने के लिए आगे बढ़ते हैं। तभी सीन शिफ्ट होता है और एक आदमी जो पुलिस वाला होता है, उसका नाम Major Grom रहता है, वो एक गैंग का पीछा कर रहा होता है जो एक बैंक को लूट के भाग रहे होते हैं और उन्हें पकड़ लेता है, पर जब तक वो बहुत नुकसान कर चुका होता है उन्हें पकड़ने में। वहीं बगल में इगोर का बॉस भी होता है जिसका नाम फियोडोर रहता है। वो ये सब देख बहुत गुस्से में होता है और फिर पुलिस स्टेशन का सीन दिखाया जाता है जहां एक डुबिन नाम का लड़का इंटर्न करने के लिए वहां आता है, जहां एक पुलिस वाला उसे उसकी काम समझा रहा होता है और उतने देर में ही फियोडोर गुस्से से वहां आता है और इगोर को बुलाता है और फिर कुछ पुलिस वाले इगोर को एक सेल में से निकाल कर उसे ले जाते हैं और इसी बात इगोर अंदर जाने से पहले शर्त लगाता है, जहां और सब भी शर्त लगाते हैं कि उसे आज निकाला जाएगा कि नहीं। और जब इगोर अंदर जाता है, जहां हमें पता चलता है कि फियोडोर और इगोर के डैड दोस्त हैं और फियोडोर चाह के भी उसे पनिश नहीं कर पाता है और फिर इगोर वहां से निकलता है और वो शर्त वाले पैसे लेता है और वहां बैठे एक चोरी की शिकायत लिखा रहे आदमी को दे देता है। उसके बाद इगोर को एक केस के सिलसिले में कोर्ट में आते हुए दिखाया जाता है, जहां एक अमीर आदमी ने एक बच्चे पे अपनी गाड़ी चढ़ा दी होती है और उस आदमी का नाम क्रिल रहता है और वो वहां से बचकर निकल जाता है। और जब क्रिल जा रहा होता है तभी इगोर उस बच्चे को रोकता है जो उस बच्चे का दोस्त रहता है और उस बच्चे का नाम ल्योशा रहता है। वो क्रिल को मारने के लिए बढ़ रहा होता है और उसे इगोर समझाता है। तभी ये देख ल्योशा की टीचर टाटियाना इगोर से उसके बिहेवियर के लिए माफी मांगती है और फिर इगोर खड़ा होकर देख रहा होता है क्रिल को जाते हुए। फिर इगोर को अपने घर में आके खाते हुए दिखाया जाता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होके एक सरगई नाम के आदमी को दिखाया जाता है जो विमस्ते नाम के सोशल मीडिया का मालिक होता है और उसके पीछे उसका दोस्त ओलेग रहता है। उसके बाद सरगई को अपने सोशल मीडिया का एएल को प्रमोट करते हुए दिखाया जाता है और, और जब सरगई अपनी एएल मार्को को प्रमोट कर रहा होता है तभी उसके द्वारा चलाने वाले अनाथ आश्रम से जिस लड़की का एक्सीडेंट करने वाले को छोड़ने का न्यूज जब वो देखता है तो वो वहां से उदास होकर निकल जाता है और मीडिया उसके पीछे पड़ी रहती है। तभी जो उसका दोस्त ओलेग रहता है वो उसे एक लिफ्ट में खींचकर ले जाता है और वहाँ से दोनों चल देते हैं। और फिर सरगई को अपने दोस्त ओलेग से बात करते हुए दिखाया जाता है कि ये ठीक नहीं हुआ और ये सब मासूमों के साथ ही क्यों होता है, मैं कुछ नहीं कर सकता और दुखी रहता है। तभी ये देख ओलेग कहता है अब ये सब नहीं होगा और ये कह के वहाँ से चला जाता है। उसके बाद इगोर और फियोडोर को फियोडोर के घर पे डिनर करते हुए दिखाया जाता है, जहाँ इगोर को तातियाना का कॉल आता है कि लियोसा उसे कहीं नहीं मिल रहा है। तभी सीन शिफ्ट होके क्रिल को अपने घर से बाहर गिरते हुए दिखाया जाता है, जहाँ वो उठकर भागता है और तभी DOCTOR PLAGUE को दिखाया जाता है जो अपने आप को कमजोरों का मसीहा बताता है। और जब क्रिल वहाँ से भाग रहा होता है तभी वो अपने एक वेपन से उसकी गाड़ी को जला देता है, जिससे कि उसकी गाड़ी ब्लास्ट हो जाती है और ये सब इगोर देख रहा होता है। और जब उसे रोकने की कोशिश करता है तो वो उस पर फायर करता है और इगोर ये देख छुप जाता है फायर से बचने के लिए, पर जब उठ कर देखता है तो वो वहाँ नहीं रहता है। उसके बाद इगोर को पुलिस स्टेशन में DOCTOR PLAGUE के बारे में सोचते हुए दिखाया जाता है, जहाँ पुलिस वाले उसके बनाए स्केच पे हंसते रहते हैं। तभी फियोडोर वहाँ आता है और उन्हें अपने अपने काम करने को कह के वहाँ से हटाता है और एक फाइल इगोर को देता है जिसमें सस्पेक्ट का नाम होता है जो उन्हें क्रिल के घर के पास मिला होता है। वो और कोई नहीं लियोसा होता है। और जब उसे पता चलता है कि वो यही इंटरोगेशन रूम में है तो वो वहाँ जाता है और तभी डुबिन वहाँ आता है और DOCTOR PLAGUE की स्केच देता है, जिससे इगोर रख के अंदर चला जाता है। और जब लियोसा से पूछता है तो वो कुछ नहीं बताता क्योंकि उसे कुछ पता नहीं होता है, पर वो DOCTOR PLAGUE को एक हीरो बताता है। और फिर इगोर वहाँ से बाहर आके DOCTOR PLAGUE के बारे में इंफॉर्मेशन ढूंढने में लग जाता है। और जब वहाँ से आधी रात को निकल कर अपना खाना लेके जा रहा होता है तभी रास्ते में कुछ लोग एक लड़की को छेड़ रहे होते हैं। उसे इगोर मारकर भगा देता है। फिर उस लड़की को जिसका नाम यूलिया रहता है उसे इगोर के घर में दिखाया जाता है, जहां वो उसकी फर्स्ट एड कर रहा होता है। और फिर जब वो इगोर से एक कप चाय मांगती है तो इगोर जब जाकर बनाता है तभी उसी दौरान वो DOCTOR PLAGUE के कुछ इंफॉर्मेशन क्लिक कर रही होती है। और जब इगोर चाय लेके आता है तो देखता है कि वो जब तक जा चुकी होती है। और फिर यूलिया को वहां से बाहर आके उन लोगों को पैसे देते हुए दिखाया जाता है। इसे पता चलता है कि वो सब एक नाटक कर रहे होते हैं इगोर से DOCTOR PLAGUE के बारे में जानने के लिए। फिर सरगई को दिखाया जाता है जहां वो ओलेग को देखकर चौंक जाता है DOCTOR PLAGUE के ड्रेस में देखकर। फिर उसे पता चलता है कि क्रिल का मर्डर उसी ने किया है। और जब सरगई पुलिस को ये बात बताने की धमकी देता है तो ओलेग उसे धमकी दे के कहता है कि तुम मुझसे यही चाहते थे ना, और तुम ये भी जानते थे कि मैं ये करने जा रहा हूँ, पर तुमने मुझे नहीं रोका। फिर सर्गेई कुछ नहीं कर पाता है क्योंकि जब उसे पता चलता है कि वो भी फंसेगा इसके लिए फिर ओलेग वहाँ से चला जाता है। उसके बाद DOCTOR PLAGUE के वीडियो को विमस्ते के साइट पे लोगों को देखते हुए दिखाया जाता है, जहां वो एक बैंक के मालकिन ओल्गा को मार रहा होता है और ये भी कहता है कि वो इस दुनिया से करप्शन जैसे प्लेग को साफ करेगा और अपना नाम DOCTOR PLAGUE बताता है। और उसके बाद ओल्गा पे बम सेट कर कर वहां से चला जाता है और उसके बाद ब्लास्ट होते हुए दिखाया जाता है। उसके बाद इगोर को उस बैंक में दिखाया जाता है जहां फियोडोर इगोर को एक आदमी से मिलाता है। उसका नाम येवगिनी रहता है, जिसे मॉस्को से अपॉइंट किया जाता है इस केस पे, और वो इगोर को इस DOCTOR PLAGUE वाले केस से हटा देता है। और जब इगोर फियोडोर से इसके बारे में पूछता है तो फियोडोर इगोर को और दूसरे अच्छे केस देने का लालच देता है, पर इगोर इतनी आसानी से नहीं मानता है और उसके बाद उसे डुबिन के साथ दूसरे केस के लिए जाते हुए दिखाया जाता है, पर इगोर वहां से मुड़कर चला जाता है और डुबिन के साथ एक जगह पे पहुंचकर उसे कहता है कि वहां मत बताना कि तुम पुलिस वाले हो। और ये सब कह के एक आदमी से मिलता है जो कुछ आदमियों की लिस्ट देता है, जहां इगोर को उनसे मार मार कर कुछ सवाल पूछते हुए दिखाया जाता है DOCTOR PLAGUE के बारे में, पर कोई कुछ नहीं बताता है। तब डुबिन जब कहता है हम एक साथ प्लेग वाले केस पे काम कर रहे हैं, तभी इगोर को सर्गेई के सोशल मीडिया कंपनी का ख्याल आता है और वो वहां से जाने से पहले डुबिन को दूसरे केस के बारे में एक रिपोर्ट तैयार करने का काम दे के वहां से चला जाता है। उसके बाद इगोर को सर्गेई से मिलते हुए दिखाया जाता है, जहां इगोर जब DOCTOR PLAGUE के बारे में पूछता है तो सर्गेई मना कर देता है ये कह के कि वो कुछ नहीं जानता है। उसके बाद उसे पुलिस स्टेशन में दिखाया जाता है, जहां डुबिन उसे यूलिया का वीडियो दिखाता है, जिसे देख दोनों को पता चलता है कि ये वही सब इंफॉर्मेशन है जो इगोर के पास था। और डुबिन को उसके साथ इस केस पे काम करने को कहता है तो वो उसे मना कर कर कहता है पहले जो दूसरा केस है उसे सॉल्व करो, और वहां से चला जाता है। उसके बाद जब यूलिया अपने घर आती है, जहां उसके मुलाकात इगोर से होती है और इगोर उसे धमकी देके चला जाता है और उसकी लैपटॉप भी तोड़ देता है। फिर DOCTOR PLAGUE को सोशल मीडिया पे एक मर्डर का लाइव करते हुए दिखाया जाता है और उसके बाद सर्गेई ओलेग से कहता है ये सब अब रोक दो, पर ओलेग मना कर देता है और वहां से चला जाता है। फिर इगोर के घर पे आते हुए दिखाया जाता है और डुबिन वहां देखता है कि इगोर ने DOCTOR PLAGUE का पूरा क्राइम प्रोफाइल तैयार किया है और उनके डिस्कशन से इगोर को पता चलता है कि आज रात एक अमीर आदमी की कसिनो की ओपनिंग है और वहां इस शहर के बहुत सारे अमीर लोग आएंगे। उसके बाद वो वहाँ जाने के लिए सोचकर उसी आदमी के पास जाता है और उससे एक ड्रेस और पासेस लेता है उस कसिनो में एंट्री करने के लिए और फिर उसे उस कसिनो में एंट्री करते हुए दिखाया जाता है, जहां उस कसिनो का मालिक एल्बर्ट सबका स्वागत करता है और फिर वहां इगोर को यूलिया भी मिलती है उनकी जासूसी करते हुए। तभी इगोर उसे आके पूछने लगता है और यूलिया उसे कहती है एक जर्नलिस्ट का क्या काम होता है और फिर इगोर और यूलिया दोनों डांस करते हुए बात करते हैं। तभी दूसरी ओर सरगई को भी दिखाया जाता है जहां वो एल्बर्ट से आके मिलता है। तभी यूलिया से इगोर को पता चलता है एक वेपन बनाने वाली कंपनी हॉल्ट के बारे में। तभी दूसरी ओर सरगई और एल्बर्ट में बहस स्टार्ट हो जाती है, जहां एल्बर्ट अपने आदमियों से कहता है सरगई को वहां से निकालने के लिए। फिर कुछ गैंग को अंदर आते हुए दिखाया जाता है जहां DOCTOR PLAGUE जैसे मास्क पहने आते हैं और वहां लोगों को मारने लगते हैं। तभी डुबिन को दिखाया जाता है जो DOCTOR PLAGUE का स्केच बना के कुछ सोच रहा होता है और जैसे ही डिसाइड करता है कि वो भी इगोर के पास जाएगा, वैसे ही वो स्पेशल एजेंट उसे रोक लेता है और इगोर के बारे में पूछने लगता है। उसके बाद कसिनो का सीन दिखाया जाता है, वो गैंग सबको बंधक बनाए रहते हैं। तभी सरगई कहता है उन्हें कितना पैसा चाहिए वो अरेंज कर देगा, पर किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाए। पर जो उनका लीडर रहता है वो सरगई से कहता है तुम हमें नहीं खरीद सकते हो, हम तुमसे सब छीन लेंगे। और जब उसे मारने वाला रहता है तो वैसे ही इगोर एक गिलास फेंक कर उसे मारता है और फिर फाइट स्टार्ट होती है। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है इगोर को ढूंढते हुए। उसके बाद सरगई इगोर को thanks कहता है और ये भी कि अगर उसे कोई मदद चाहिए तो वो उसे बता। तभी इगोर को वहाँ से उठकर स्पेशल एजेंट के पास जाते हुए दिखाया जाता है, जहाँ वो उसे कहता है तुम अब सस्पेंड हो। और जब कसिनो के बाहर यूलिया इगोर को उसके फाइट का वीडियो दिखाती है तो इगोर यूलिया का फोन तोड़कर वहाँ से चल देता है। और फिर पुलिस स्टेशन का सीन दिखाया जाता है जहां इगोर को निकालने के लिए वो एजेंट फियोडोर को मजबूर करता है। ये देख इगोर अपने ऊपर ब्लेम लेके फियोडोर से साइन अपने रेजिग्नेशन लेटर पे करवा लेता है और वहां से निकलता है और वही फिर से शर्त के पैसे लेके डुबिन को देके वहां से चला जाता है। उसके बाद इगोर और फियोडोर को उसके घर में दिखाया जाता है जहां फियोडोर उसे कहता है शादी करने के लिए या कोई दोस्त बनाने के लिए, क्योंकि वो कब तक अकेला रहेगा। तभी इगोर को यूलिया के घर आके उसे उसके फोन तोड़ने के बदले एक नया फोन देते हुए दिखाया जाता है और उसे माफी मांग कर वहां से वो चला जाता है। उसके बाद उसे खाते हुए दिखाया जाता है जहां वो कुछ बच्चों को देखकर सोचता है और फिर उसे तात्याना के पास दिखाया जाता है जहां वो ल्योशा के लिए पूछ।
कर उस आश्रम में जाता है और सरगई के बचपन के रखे कुछ फोटोज को देखने लगता है। तभी उसे वहाँ कुछ मिलता है और इगोर को सरगई के पास आते हुए दिखाया जाता है, जहाँ वो उसे पूछता है कि एक बात बताओ, यहाँ क्या महंगा है तुम्हारा ये सब और DOCTOR PLAGUE का एक सूट। तभी सरगई कहता है मुझे क्या पता। तभी इगोर उसे उसके बचपन के ड्राइंग दिखाता है और कहता है दुनिया की सबसे बड़ी वेपन्स बनाने वाली कंपनी से तुम्हारी कांटेक्ट थी। तभी सरगई ओलेग को देखकर डर जाता। तभी इगोर हंसते हुए कहता है मैं भी यही समझता था कि ये सब ओलेग ने किया है, पर फिर ओलेग सरगई को एक फाइल दिखाता है कि ओलेग एक साल पहले सीरिया में मारा गया था और जब उसे जबरदस्ती पूछता है तो सरगई उसे मारकर वहां से भागते वक्त गिर जाता है और हमें पता चलता है कि वो जो ओलेग से बात करता है वो और कोई नहीं उसका वहम था और ये सब उसका ब्रेन सोचता था। ओलेग के जगह पे उसी ने ये सब मर्डर किया होता है और तभी सीन शिफ्ट होता है और हमें पता चलता है कि जो बच्चा हमें शुरू में दिखाया गया था वो और कोई नहीं सरगई रहता है, जो तीन बच्चे उसे सताने आए थे उसे उसने जला दिया था। उसके बाद सरगई अपने ब्रेन के बनाए हेलुसिनेशन से लड़ता है पर जीत नहीं पाता है और फिर उसे उस DOCTOR PLAGUE वाले ड्रेस को डिस्कवर करते हुए दिखाया जाता है। फिर एल्बर्ट जो कसिनो मालिक रहता है उसे मारकर मैसेज दे रहा होता है और फिर हमें देखने को मिलता है एक और DOCTOR PLAGUE के ड्रेस में आदमी जो और कोई नहीं इगोर रहता है और ये सब उसे सरगई फंसाने के लिए करता है। जहां दूसरी ओर वो एजेंट वहां नीचे खड़ा होकर वार्निंग दे रहा होता है। तभी इगोर DOCTOR PLAGUE वाला मास्क पहनकर वहां से भागता है और जब वो एक कूड़ेदान में वो ड्रेस डालकर आगे बढ़ रहा होता है मास्क पहने, तभी कोई पीछे से एक इलेक्ट्रिक गन से वार कर गिरा देता है और फिर इगोर को पुलिस कस्टडी में दिखाया जाता है, जहां उसे पूछा जा रहा होता है और पुलिस उसके घर में सबूत ढूंढ रही होती है। और दूसरी ओर फियोर्ड को इगोर को बचाने के लिए बात करते हुए दिखाया जाता है। तभी यूलिया एक वकील बनकर वहां आती है और उसकी मदद करने को कहती है और जब उसे पूछती है DOCTOR PLAGUE के बारे में तो इगोर बताने से मना कर देता है और कहता है कि पहले वहां से वो निकलेगा और जब वो DOCTOR PLAGUE से निपट लेगा उसके बाद वो कुछ बताएगा। तभी डुबिन को उस एजेंट से बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां वो उसे कह रहा होता है इगोर बेकसूर है, पर वो एजेंट वहां से चला जाता है और ये सब यूलिया वहां देख रही होती है। उसके बाद इगोर को दिखाया जाता है जहां उसके पीछे से एक पिन उसे मिलता है और फिर वो उस पिन से डोर को खोलने की कोशिश करता है, पर वैसे ही डुबिन वहां आता है एक पुलिस ऑफिसर का ड्रेस लेके और उसे पहनने को कहता है। उसके बाद डुबिन इगोर को लेके वहां से बाहर आता है और जब गाड़ी में बैठने को कहता है तभी इगोर यूलिया को देखकर कहता है डुबिन से कि ये यहाँ क्या कर रही है। तब यूलिया कहती है क्या फर्क पड़ता है, जल्दी बैठो, हमें DOCTOR PLAGUE को पकड़ना है। और फिर उन्हें गाड़ी से जाते हुए दिखाया जाता है जहाँ वो पहुँचते हैं एक गराज में जो इगोर के डैड की होती है। और जब डुबिन उसके साथ जाने के लिए जिद करता है तो इगोर उसे कोई बहाना बना के एक स्टोर में बंद कर देता है और यूलिया से कहता है इसका ध्यान रखना, और वहाँ से अपनी डैड की बाइक लेके निकल जाता है और पहुँचता है सरगई के ऑफिस, जहाँ सरगई उसका इंतजार कर रहा होता है और कहता है मुझे पता था तुम आओगे पर इतनी जल्दी ये पता नहीं था। और फिर दोनों में फाइट स्टार्ट हो जाती है और कुछ देर फाइट चलने के बाद जब इगोर उसे पकड़ लेता है तो सरगई अपना रिकॉर्ड किया वीडियो टेलीकास्ट कर देता है अपने सोशल मीडिया पे, जहां लोग उसे देखकर सड़क पर उतर जाते हैं अमीरों को मारने के लिए। और ये वीडियो देख इगोर शॉक में रहता है कि अब क्या होगा। इतने देर में सरगई एक बम उसकी तरफ फेंकता है पर इगोर उससे बच जाता है। और फिर लोगों को रोड पे चारों तरफ दिखाया जाता है जहां वो सब पुलिस वालों को मार रहे होते हैं और भगा रहे होते हैं। तभी ल्यूशा को दिखाया जाता है जहां वो भी DOCTOR PLAGUE के एक मास्क पहनकर एक आदमी को मारने के लिए निकलता है और उस आदमी को मारने जा ही रहा होता है। तभी उस आदमी के ग्रैंड किड आ जाते हैं, जिसके बाद सीन शिफ्ट होके इगोर को सरगई से बचते हुए दिखाया जाता है, जहां सरगई उसे मारने वाला रहता है। वैसे ही डुबिन आके उसे एक पानी के प्रेशर से दूर कर देता है। उसके बाद यूलिया आती है और फिर इगोर उन्हें छुपने के लिए कहता है और वो पाइप अपने हाथ में पकड़ लेता है। और जब सरगई आता है तो इगोर उसे मारकर वहां से भागता है और अंदर सरगई के ऑफिस में जाता है। और तभी डुबिन और यूलिया उस गेट को बंद कर देते हैं, पर वो ग्लास का गेट रहता है और वो गेट सरगई के फायर फ्लेम से टूट जाता है। और फिर सब ये देख अंदर उसी के ऑफिस में छुप जाते हैं। और जब सरगई वहां आता है तो उसके बाद इगोर को वहां से निकालने के लिए वो सब पे फायर बरसाने लगता है, जहां इगोर ये देख सरगई को पकड़ लेता है और उसे उठा कर वहां से भागते हुए एक टूटे ग्लास से कूदने की कोशिश करता है उसे लेकर। तभी ये देख डुबिन और यूलिया उसे पकड़ लेते हैं गिरने से और उसे बचा लेते हैं। तभी हमें देखने को मिलता है सरगई भी बचा रहता है इगोर के साथ। उसके बाद इगोर के दोस्त को अपने फाइटर आदमियों के साथ दिखाया जाता है जो वहां के लोगों को मास्क वाले लोगों से बचाने आता है। फिर ल्योशा को भी वहां से भागते हुए दिखाया जाता है, वो उस आदमी को नहीं मारता है। उसके बाद सरगई को चेयर पे बंधे दिखाया जाता है, जहां इगोर उसे कह रहा होता है जिंदगी भर जेल में रहने के लिए तैयार हो जाओ। तब सरगई कहता है तुम अभी तक नहीं समझे, दुनिया और पुलिस के नजरों में तुम DOCTOR PLAGUE हो और लोगों को तुमने ही भड़काया है, जेल से तुम भागे हो, मैं नहीं। तभी ये सुन इगोर सोच ही रहा होता है। तभी यूलिया उसका कहा उसे रिकॉर्ड कर कर सुनाती है और फिर उन्हें सरगई के साथ लिफ्ट से बाहर आते हुए दिखाया जाता है और फियोडोर से मिलते हुए, जहां वो एजेंट इगोर को कह रहा होता है जेल में जाने के लिए तैयार रहो। तभी फियोडोर उसे एक पंच मार के सबको कहता है चलो सब काम पे लगो और फिर वो सब सेल्फी लेते हैं और सरगई को जेल में दिखाया जाता है। फिर सीन शिफ्ट होकर तीनों को एक साथ दिखाया जाता है जहां इगोर एग्री करता है वो उन सब का दोस्त है अब। और इसी के साथ MOVIE का द एंड हो जाता है।